नमस्कार दोस्तों LIC share में हमें लिस्टिंग के बाद लगातार गिरावट देखने को मिली है। इसलिए आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ LIC share का टेक्निकल एनालिसिस। और दोस्तों, हम देखेंगे इस शेयर में गिरावट के पीछे क्या रीजंस हो सकते हैं। दोस्तों, उसके बाद हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आएगी और अंत में हम ये डिस्कस करेंगे कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप सभी को पता रहेगा कि LIC share का जो मार्केट कैप था लिस्टिंग के समय वो बहुत ज़्यादा था। ऐसा बताया जा रहा था कि ये सबसे बड़े मार्केट कैप वाला कोई आईपीओ आया है इंडिया में। तो दोस्तों, जब भी कोई कंपनी का मार्केट कैप बहुत रहता है, उसका यह अर्थ है कि यहाँ पर जो नंबर ऑफ शेयर्स रहेंगे वो भी ज़्यादा रहेंगे। तो इसके वजह से दोस्तों यहाँ पर जो ये कंपनी के स्टॉक का सप्लाई रहता है वो बहुत ज़्यादा रहता है, क्योंकि ये एक बहुत बड़ी कंपनी है। और दोस्तों यहाँ पर जो डिमांड था वो थोड़ा सा कम था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो डिमांड कम था क्योंकि मार्केट ऑलरेडी बेरिश था। तो यहाँ पर मार्केट बेरिश होने के वजह से डिमांड तो कम था, पर सप्लाई दोस्तों बहुत ज़्यादा था। इसलिए हमें इस शेयर में एक बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली है, क्योंकि दोस्तों इस कंपनी का जो मार्केट में सप्लाई रहता है वो बहुत ज़्यादा रहता है। इस वजह से दोस्तों आप देख सकते हो पेटीएम का भी जब शेयर लिस्ट हुआ था उसके बाद हमें लगातार गिरावट देखने को मिली थी। लगातार शेयर दो हज़ार रुपये से पाँच सौ रुपये तक आ गया था। तो दोस्तों जब भी कोई ऐसी कंपनीज रहती है जिनका मार्केट कैप बड़ा रहता है उसमें हमें गिरावट देखने को मिलती है, क्योंकि वहाँ पर सप्लाई बहुत ज़्यादा रहता है पर डिमांड उतनी नहीं रहती है। तो दोस्तों आइए अब हम डिस्कस करते हैं इस शेयर में हमें एक अच्छी तेज़ी कब देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले डिस्कस करना पड़ेगा इस शेयर के इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल्स। तो यहाँ पर दोस्तों सिक्स हंड्रेड नाइनटीन रुपीज़ का ये वाला जो लेवल है, ये लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, क्योंकि दोस्तों ये लेवल पहले इस शेयर के लिए एक सपोर्ट था, पर अब ये शेयर इसके नीचे आ गया है, तो ये लेवल एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। दोस्तों दूसरा जो रेजिस्टेंस है इस शेयर में वो है सिक्स थर्टी फाइव रुपीज़ का लेवल। यहाँ पर आप देख सकते हो पहले भी इस शेयर ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया था। अगर हम बात करते हैं इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर सिक्स हंड्रेड इलेवन रुपीज़ का लेवल एक अच्छा सपोर्ट है। तो दोस्तों अगर ये शेयर 619 का रेजिस्टेंस ब्रेक करेगा तो हमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। दोस्तों आइए अब हम अप्लाई करते हैं इस शेयर में इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स और देखते हैं ये इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो दोस्तों जब तक यहाँ पर मैं टेक्निकल इंडिकेटर्स अप्लाई कर रहा हूँ तब तक आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो स्टॉक मार्केट रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।
यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो इस शेयर में जो M A C D indicator है उसमें हमें बेरिशनेस देखने को मिली है और दोस्तों आर एस आई में भी एक लगातार गिरावट देखने को मिली है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो आर एस आई अभी ओवरसोल्ड जोन में आ गया है। तो यहाँ पर दोनों टेक्निकल इंडिकेटर बेरिश दिखाई दे रहे हैं, पर क्योंकि आर एस आई अभी ओवरसोल्ड जोन में आ गया है तो चांसेस है कि यहाँ से हमें एक रिकवरी भी देखने को मिल सकती है। दोस्तों आइए अब हम देखते हैं इस शेयर में हमारे बेस्ट बाइंग लेवल्स कौन से रहेंगे। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि अगर ये शेयर अपना रेजिस्टेंस ब्रेक करता है 619 का लेवल अच्छे वॉल्यूम के साथ में, और दोस्तों इधर अगर ये शेयर हमें कोई बुलिश साइन दिखाता है, जैसे कि कोई बुलिश कैंडल जनरेट होता है, तो हम इस शेयर में खरीदारी कर सकते हैं। तो यहाँ पर 620 के ऊपर आप इस शेयर में खरीदारी कर सकते हो अगर ये शेयर अपना रेजिस्टेंस अच्छे वॉल्यूम के साथ ब्रेक करता है तो। और दोस्तों अगर ये शेयर 619 के ऊपर जाएगा तो उसके बाद शॉर्ट टर्म में ये शेयर 635 तक जा सकता है। और अगर इस शेयर ने 635 का भी लेवल ब्रेक कर दिया तो उसके बाद ये शेयर 652 रुपीज़ से लेकर 680 रुपीज़ तक जा सकता है। पर दोस्तों अगर ये शेयर रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता तो यहाँ पर गिरावट आने की संभावना रहेगी। और अगर ये शेयर 611 का सपोर्ट भी तोड़ देता है तो और भयंकर गिरावट आ जाएगी। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।